ballia डीएम मुर्दाबाद। मुर्दाबाद मुर्दाबाद। ballia के पत्रकार को। रिहा करो रिहा करो। ballia के पत्रकार को। और उस ज्ञापन से मांग की गई है कि जो ballia में निर्दोष पत्रकार हैं उनको रिहा करो और ballia के जो डीएम हैं उनके आचरण की न्यायिक जांच कराते हुए जो उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग किया है उसकी न्यायिक जांच कराते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। जो कलेक्टर का आचरण हुआ है, जो सत्यनिष्ठा पर चोट पहुंचाई है उसने, जो संविधान की और सब चीज़ों के विपरीत काम किया है, इसका जवाब ठोक कर दिया जाएगा और अपने पत्रकार की रिहाई होने तक बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा। पत्रकार उत्पीड़न चरम पे है। पत्रकारों की स्थिति इस समय ये कर दी है, जो लोकतंत्र का चौथा थर्ड आई, जो चौथा आंख है पत्र, लोकतंत्र की, उस पर इस तरीके से टारगेट किया जा रहा है कि कभी तो लाल आदानदेव बोलते हैं, मेरी पूछ फाड़ लेगा। जगह का मामला है मध्य प्रदेश का, वहां पर पत्रकारों को नंगा खड़ा कर दिया और नंगा खड़ा करने के बाद उनको बाकायदा उनकी बेइज्जती करी। मध्य प्रदेश में पत्रकारों को नंगा किया, पत्रकारों को नंगा नहीं किया है, लोकतंत्र के कपड़े उतारे गए हैं कि पत्रकारों के सम्मान को बचाएं। क्या हो रहा है प्रदेश में, किस तरीके से आप तक फीडबैक जाएगा कि भ्रष्टाचार हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये पत्रकार ही आप तक सारा सिस्टम पहुंचाते हैं। पत्रकारों का उद्देश्य सिर्फ जीरो टॉलरेंस पे काम करना और भ्रष्टाचार को खत्म करना है। जिस भी स्तर पे हो रहा है, पत्रकार भ्रष्टाचार कर रहा है तो उसके खिलाफ खबर छपनी चाहिए, अधिकारी भ्रष्टाचार कर रहा है उसके खिलाफ खबर, खबर छपनी है। ये गणेश परिक्रमा छोड़नी होगी, तभी इनके कपड़े उतरने से बच सकते हैं।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का BGT न्यूज़ नेटवर्क पर और मैं हूं आपके साथ विपिन चौधरी। इस समय मैं मौजूद हूं मंडलायुक्त सहारनपुर कार्यालय पर और सामने आप देख सकते हैं खड़ी हुई है पत्रकारों की फौज और खड़े हुए हैं पत्रकारों के कमांडर, ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन के सहारनपुर जिला अध्यक्ष एवं उत्तराखंड प्रभारी alok taneja जी। आलोक जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका BGT न्यूज़ नेटवर्क पर।
का धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपका BGT न्यूज़ का।
आपको और आपके साथियों को अक्सर जनता के प्रदर्शन की कवरेज करते हुए देखते हैं, लेकिन आज आप तमाम साथियों के साथ मंडलायुक्त कार्यालय पर पहुंचे हैं, कुछ तो बड़ा कारण है।
देखिए, हमारे ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन के प्रदेश नेतृत्व के आह्वान पर जो ballia में पत्रकारों को जेल भेजा भेजा गया है, निर्दोष पत्रकारों को, उनकी रिहाई की मांग को लेकर आ, पूरे प्रदेश में एक साथ ज्ञापन दिए गए हैं और उस ज्ञापन से मांग की गई है कि जो ballia में निर्दोष पत्रकार हैं उनको रिहा करो और ballia के जो डीएम हैं उनके आचरण की न्यायिक जांच कराते हुए जो उन्होंने अपने पद का दुरुपयोग किया है उसकी न्यायिक जांच कराते हुए उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इन सब मुद्दों को लेकर सहारनपुर जनपद में भी, सहारनपुर जनपद में आप पत्रकार देख रहे हैं कि सारे पत्रकार यहाँ पर मौजूद हैं, ये सब लोग मौजूद रहे हैं और साथ में तहसील मुख्यालयों पर हमारे जिले ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन से जुड़े हुए पत्रकार लगातार ज्ञापन दे रहे हैं। रामपुर में ज्ञापन दिया जा रहा है, देवबंद में ज्ञापन दिया जा रहा है, नकुड़ में ज्ञापन दिया जा रहा है, बेहट में ज्ञापन दिया जा रहा है।
ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन से जुड़ा पत्रकार लामबंद है। अगर इस आचरण की जो कलेक्टर का आचरण हुआ है, जो सत्यनिष्ठा पर चोट पहुंचाई है उसने, जो संविधान की और सब चीज़ों के विपरीत काम किया है, इसका जवाब ठोक कर दिया जाएगा और अपने पत्रकार की रिहाई होने तक बड़ा आंदोलन खड़ा किया जाएगा।
यानी वर्तमान दौर में यदि बात करें तो पत्रकार उत्पीड़न चरम पर है।
बिल्कुल पत्रकार उत्पीड़न चरम पे है। पत्रकारों की स्थिति इस समय ये कर दी है, जो लोकतंत्र का चौथा थर्ड आई, जो चौथा आंख है पत्र लोकतंत्र की, उस पर इस तरीके से टारगेट किया जा रहा है कि कभी तो लाला रामदेव बोलते हैं मेरी पूछ फाड़ लेगा, कभी कलेक्टर इस तरीके का आचरण करते हैं, कभी और तमाम जगह पर। अभी एक, अभी एक जगह का मामला है मध्य प्रदेश का, वहाँ पर पत्रकारों को नंगा खड़ा कर दिया और नंगा खड़ा करने के बाद उनको बाकायदा उनकी बेइज्जती करी। क्या हो रहा है लोकतंत्र में, क्या हो रहा है? संविधान की रक्षा करने के लिए जब पत्रकार खड़ा होता है तो उसकी इस तरीके की बेकदरी की जाती है। किन परिस्थितियों में पत्रकार लगातार लगातार फील्ड में रहकर काम करता है, चाहे वो अधिकारियों से रिलेटेड खबरें हों, चाहे वो राजनीतिक लोगों से रिलेटेड खबरें हों, चाहे वो पुलिस का जो अधिकारी उत्पीड़न करते हैं उससे रिलेटेड खबरें हों, हर मोर्चे पर समाज को आईना दिखाने का और संविधान की रक्षा करने का काम पत्रकार करता है। और उस पत्रकार के साथ इस तरीके की बेहूदगी। और सबसे बड़ी बात, महत्वपूर्ण बात यह है कि जो जिला स्तर पर पत्रकार स्थायी समिति है, जो शासन आदेश के मुताबिक दो महीने में एक बार उसकी बैठक होनी चाहिए, छः छः महीने में, आठ आठ महीने में बैठ के नहीं होती है। किस तरीके से क्या चाहता है प्रशासन हमसे, क्या चाहता है? ये जो मध्य प्रदेश में पत्रकारों को नंगा किया है, पत्रकारों को नंगा नहीं किया है, लोकतंत्र के कपड़े उतारे गए हैं। ये पत्रकार नंगे नहीं हुए हैं। पत्रकारों को एक, एक मजलूम और गरीब आदमी को, एक असहाय आदमी को आप कुछ भी कर ले, डंडा है आपके पास। हमारी सरकार से, भारतीय जनता पार्टी की सरकार है देश में भी और प्रदेश में भी, हमारी प्रधानमंत्री मोदी जी से, हमारी आदरणीय योगी जी से मांग है कि पत्रकारों के इस सम्मान को बचाएं। क्या हो रहा है प्रदेश में, किस तरीके से आप तक फीडबैक जाएगा कि भ्रष्टाचार हो रहा है या नहीं हो रहा है? ये पत्रकार ही आप तक सारा सिस्टम पहुंचाते हैं, जिससे आप उसको ठीक करते हैं और उसकी मॉनिटरिंग करते हैं। जी
आलोक जी, आप तो लगातार ये बात कहते हैं कि ना तीर निकालो ना तलवार निकालो, और जब हो तो मुकाबिल तो अखबार निकालो। तो जिस वर्तमान दौर की आप बात कर रहे हैं तो इसमें किस प्रकार से अखबार निकलेगा?
बिल्कुल, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है और मैं इस पर बिल्कुल स्पष्ट कहना चाहूँगा कि पत्रकारों को भी मैं एक संदेश देना चाहूँगा कि ये जो लगातार गणेश परिक्रमा की खबरें चलनी शुरू हो गई हैं, चाहे वो बड़े बैनर हों चाहे और बैनर हों, वो इससे बचें। जो लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को बचाने का काम है, लोकतंत्र की मर्यादा का काम है, जो जो कर रहा है उससे समझौता ना करें। पत्रकारों का उद्देश्य सिर्फ जीरो टॉलरेंस पे काम करना और भ्रष्टाचार को खत्म करना है। जिस भी स्तर पे हो रहा है, पत्रकार भ्रष्टाचार कर रहा है तो उसके खिलाफ खबर छपनी चाहिए, अधिकारी भ्रष्टाचार कर रहा है उसके खिलाफ खबर, खबर छपनी है। ये गणेश परिक्रमा छोड़नी होगी, तभी इनके कपड़े उतरने से बच सकते हैं।
आलोक जी, पत्रकार तो सभी के लिए काम करता है, चाहे वह नेता हो, प्रशासन हो, सामाजिक संगठन हो, आम आदमी हो, लेकिन जब पत्रकार उत्पीड़न होता है तो जनता पत्रकार के पक्ष में क्यों नहीं खड़ी हो पाती?
देखिए, ये आपका सवाल भी ठीक है। स्थितियाँ ऐसी हो गई हैं कि जब पहले पाँच चार अखबार हुआ करते थे, अब एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बहुत बड़ा बन गया है, मीडिया का ग्राफ बहुत बढ़ गया है, दायरा बहुत बढ़ गया है, तो किसी को बैंगन पच, किसी को अनपच। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि आपने अगर सच्चाई दिखाने की कोशिश करी तो जनता का आदमी उसको व्यक्तिगत ले, ले लेता है और व्यक्तिगत लेने के बाद जो है नाराज़गी कर लेता है, इसलिए जनता नहीं खड़ी होती है। मेरा पत्रकार साथियों से अनुरोध है कि अपने सम्मान की रक्षा करें, अपने नेतृत्व के सम्मान की रक्षा करें और मीडिया जो कलम है उसकी रक्षा करें। ये पूरा समाज, पूरा समाज अब धीरे धीरे लोगों ने बोलना शुरू कर दिया है। देखिए, हिंदुस्तान है, हिंदुस्तान में कभी भी कुचलना जो होता है, कुचलना, जब कुचलने की प्रक्रिया शुरू होती है तो उभार आता है, वो समय आ गया है। अब पत्रकारों को कुचलने का समय चक्र जो शुरू हुआ है, निश्चित तौर पर पत्रकारों का सम्मान हिंदुस्तान की जनता ही बहाल करवाएगी।
चलिए, तो ये आप देख सकते हैं ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन से जुड़े हुए पत्रकार, ग्रामीण पत्रकार एसोसिएशन के जिला अध्यक्ष alok taneja के नेतृत्व में यहाँ पर मंडलायुक्त कार्यालय पर प्रदर्शन करने का काम कर रहे हैं और अपनी मांगों को उठा रहे हैं, पत्रकार उत्पीड़न के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और इसके साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।